आप देख रहे हैं TNB.
हर जगह महिलाओं को काफ़ी इज्जत और सम्मान दिया जाता है, ऐसा कहते हैं। इसमें कितनी सच्चाई है ये आप और हम दोनों जानते हैं। महिलाएं आज के वक्त में भी जो पढ़ी लिखी नहीं है, आवाज़ उठाना नहीं जानती, कभी माँ बाप के प्रेशर में आके तो कभी ससुराल वालों के, हर जगह चीज़ चुपचाप या तो सह लेती है या मंजूरी दे देती है। कई मुद्दों पर जो कि खुद उनसे जुड़े होते हैं उनमें भी उनकी सहमति कोई मायने नहीं रखती है, क्योंकि जो बड़े बुजुर्गों ने कह दिया, जो थोप दिया गया, उसे ही अपना भाग्य मान लेते हैं। ऐसे में Czech Republic की सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए महिलाओं के हक में अहम बिल पर मुहर लगा दी है। इस बिल के मुताबिक अब अगर बगैर सहमति के किसी महिला की नसबंदी की जाती है तो उसे मुआवजा दिया जाएगा। राष्ट्रपति मिलोस जेमन ने इस बिल पर साइन करने के बाद इसे बड़ी जीत बताया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ऐसी महिलाओं के लिए सरकार ने करीब चौदह हजार अमेरिकन डॉलर यानी करीब 10 लाख रुपए का मुआवजा तय किया है। देश में ज्यादातर रोमा महिलाओं के साथ ऐसी घटनाएं हुई थी। ये Roma या Romani समुदाय अल्पसंख्यक है और माना जाता है कि यह लोग काफी पहले भारत से पलायन कर गए थे। मानव अधिकार कार्यकर्ता GwendolynAlbert महिलाओं के हक के लिए काफी दिनों से आवाज उठा रही थी और अब इस फैसले पर उनका कहना है कि कई दिनों से ऐसा काम गलत हो रहा है और अब इस समस्या का हल जल्द निकल सकता है। एक रिपोर्ट के हिसाब से साल 1966 से 2012 के बीच कई महिलाओं की जबरन नसबंदी कराने के मामले सामने आ चुके हैं और उन्हें इस दर्दनाक हादसे से गुजरना पड़ा है। यहाँ महिलाओं को धमकाकर और लालच देकर उनकी नसबंदी की जाती थी। ऐसे मामलों को लेकर कोई पृष्ठ आंकड़े तो नहीं है, लेकिन माना जाता है कि सैकड़ों महिलाओं के साथ इस तरह का अत्याचार हो चुका है। हालांकि उन्नीस सौ नवासी में कम्युनिस्ट सरकार आने के बाद इस चलन पर रोक लगा दी गई थी, लेकिन फिर भी डिलीवरी के वक्त उनके साथ धोखा करके सहमति पत्र पर साइन कराए जाते थे। कुछ मामले ऐसे भी थे जब उन्हें नसबंदी के बारे में जानकारी तक नहीं दी जाती थी। नए कानून के बाद मुआवजे के मामले स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र में आएंगे। यह प्रक्रिया कब से चालू होगी, इसका ऐलान अभी बाकी है। मुआवजे के लिए पीड़ितों को अपने दावे के मुताबिक जरूरी सबूत भी पेश करने होंगे। सामाजिक कार्यकर्ता एलेना गोरोलोवा ने इस कदम को ऐतिहासिक बताते हुए बताया कि इक्कीस साल की उम्र में उनकी भी नसबंदी करा दी गई थी। ऐसे में महिलाओं के हित में इसे बड़ा फैसला माना जा रहा है और यह कितना कारगर साबित होगा यह तो वक्त के साथ ही पता चलेगा। तब तक के लिए देश और दुनिया से जुड़ी अपडेट्स के लिए TNB के साथ बने रहें। हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।